नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं बॉलीवुड जगत से जुड़ी कुछ खास खबरों पर। एक लंबे समय के बाद Mumbai आने पर कंगना रनौत ने मुंबा देवी और श्री सिद्धिविनायक मंदिर के दर्शन किए। उन्होंने सोशल मीडिया पर इस बात की जानकारी दी। कंगना अपनी बहन रंगोली, भाई और भाभी के साथ यहां दर्शन करने पहुंची थी। कंगना ने कहा कि दोनों मंदिरों में दर्शन करने के बाद उन्होंने वहां का आशीर्वाद लिया। मैंने यहां आकर सुरक्षित और प्यारा महसूस किया। कंगना ने आगे कहा, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। अपने परिवार वालों के साथ दर्शन करने आई कंगना रनौत ने यहां पर मीडिया से बात की और कहा कि मैंने यहां आने के लिए सिर्फ और सिर्फ गणपति बप्पा से अनुमति मांगी है और मैंने किसी से अनुमति नहीं मांगी है। बता दें कि कुछ दिन पहले कंगना अपने परिवार के साथ हिमाचल के पहाड़ों में छुट्टियां मना रही थी। हाल ही में कंगना रनौत Mumbai पहुंची थी। Mumbai पहुंची कंगना का वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया, जिसमें वो हाई सिक्योरिटी के बीच एयरपोर्ट से निकलती हुई नजर आ रही हैं। कंगना रनौत सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। वहीं महाराष्ट्र सरकार के साथ चल रही झड़प के बाद कंगना को केंद्र सरकार की तरफ से सिक्योरिटी दी गई, जो अभी भी उनके साथ है। कोरोना काल के दौरान जब भी आप कहीं फोन मिलाते होंगे तो AMITABH Bachchan की आवाज में एक संदेश जरूर सुनते होंगे। संदेश में AMITABH Bachchan लोगों को कोरोना से जागरूक करते हैं। बिग बी की एक फैन इस कॉलर ट्यून से परेशान हो गई और सोशल मीडिया पर पूछ डाला कि आखिर ये कॉलर ट्यून कब बंद होगी। AMITABH Bachchan ने उस यूजर से माफी मांगी और कहा वह इस तरह के काम निःशुल्क करते हैं। उनसे एक कैंपेन के तहत इसमें हिस्सा लेने के लिए कहा गया था और उन्होंने वह रिकॉर्ड कर दिया। AMITABH Bachchan ने अपने उस फैन से तकलीफ के लिए माफी भी मांगी। अमिताभ ने लिखा, वो कॉलर ट्यून मेरा निर्णय नहीं है। मुझसे सरकार ने कहा कोरोना काल के चलते हम चाहते हैं कि कुछ WHO की तरफ से एक कैंपेन के लिए आप शब्द बोलें। इसे हम एक वीडियो के रूप में देश भर में चलाएंगे, सो मैंने कर दिया। अब उन्होंने इसे कॉलर ट्यून बना दिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ? मैं देश, प्रांत और समाज के लिए जो भी करता हूँ वो निःशुल्क करता हूँ। कोई लिखित पढ़ित नहीं होती, बस कर देता हूँ। यदि आपको कष्ट हो रहा है तो मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन ये विषय मेरे हाथ में नहीं है। दुनिया को अपने अनोखे अंदाज से गुदगुदाने वाले प्रसिद्ध हास्य कलाकार राजू श्रीवास्तव सह परिवार सहित नैनीताल पहुंचे। उन्होंने परिवार के साथ माल रोड पर सैर की और एक रेस्टोरेंट में नाश्ता किया। वह अपने परिवार और कुछ दोस्तों के साथ सोमवार की शाम करीब साढ़े पाँच बजे नैनीताल पहुंचे। उन्होंने नैनी झील के आसपास के नज़ारों को देखा। माल रोड स्थित एक रेस्टोरेंट में नाश्ता किया। ठंड से बचने के लिए उन्होंने कोट पहना हुआ था, सिर पर टोपी पहनी हुई थी। मास्क की वजह से उन्हें काफी देर तक लोग पहचान नहीं सके। संक्षिप्त मुलाकात में राजू ने पत्रकारों से बात की और 25 दिसंबर को उनका जन्मदिन था, ये उन्होंने बताया। जन्मदिन मनाने वह अपने परिवार के साथ जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क गए थे। वापस लौटने से पहले उनकी अचानक नैनीताल आने की योजना बनी और वह यहां आ गए। बताया कि वह अक्सर नैनीताल आते रहते हैं। इसके बाद वह अपनी कार में साथियों के साथ हल्द्वानी की ओर चले गए। वहीं क्रिसमस और वीकेंड पर सैलानी नैनीताल पहुंचे। अब 31 दिसंबर के मौके पर भी सैलानियों के वहां उमड़ने की उम्मीद है। बीते दिनों माल रोड, पंत पार्क, भोटिया मार्केट आदि जगहों पर पर्यटकों की रौनक बनी हुई थी।
JNU में कुछ छात्रों के विरोध प्रदर्शन की पृष्ठभूमि पर आधारित Malayalam फिल्म वर्तमानम् को हरी झंडी देने से इनकार कर दिया गया है। इस फिल्म का निर्देशन प्रतिष्ठित फिल्मकार सिद्धार्थ शिवा ने किया है। पुरस्कार विजेता अभिनेत्री पार्वती ने इसमें मुख्य भूमिका निभाई है। इस फिल्म की कहानी केरल की एक महिला के इर्द गिर्द घूमती है, जो शोध कार्य के लिए अपने गृह राज्य से JNU परिसर जाती है। फिलहाल बॉलीवुड जगत की खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।